हेलो फ्रेंड्स, आपका स्वागत है अपने YouTube channel crazy study by Vishal पे। फ्रेंड्स, आज है 27 february 2022 और 27 february 2022 को current affairs के जितने भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बनेंगे आज की इस वीडियो में डिस्कस करेंगे। फ्रेंड्स, आज की वीडियो अपने आप में एकदम डिटेल्ड वीडियो रहने वाली है। अगर आप तैयारी कर रहे हैं यूपीएससी, Rrb, ntpc, SSC, CGL, CHSL या फिर किसी भी स्टेट पुलिस के एग्जाम की, तो दोस्तों जिस एग्जाम में current affairs पूछे जाते हैं उन सभी एग्जाम के लिए आज की वीडियो कारगर है। फ्रेंड्स, वीडियो में एकदम इंपॉर्टेंट और सिलेक्टेड क्वेश्चन लिए गए हैं जिनके आपके एग्जाम में आने के 101% चांसेस हैं। ठीक है फ्रेंड्स, फ्रेंड्स आज की इस वीडियो की पीडीएफ फाइल आप हमारे टेलीग्राम चैनल से डाउनलोड कर सकते हैं। नीचे पीडीएफ करके एक मैंने लिंक दिया है, वो हमारा टेलीग्राम चैनल है, वहां पर आप ज्वाइन हो जाओ, वहां पे आपको हर तरह की पीडीएफ मिलने वाली है। ठीक है फ्रेंड्स, तो चलिए शुरू करते हैं आज की वीडियो। और वीडियो शुरू करने से पहले दोस्तों, अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो उसको सब्सक्राइब कर लेना और साथ में ये बेल आइकन प्रेस कर देना ताकि आने वाली सारी वीडियो, सारी इन्फॉर्मेशन आप तक पहुंच सके। और फ्रेंड्स, वीडियो पसंद आए तो उसको लाइक, शेयर और कमेंट करके बताना कि आपको ये वीडियो कैसी लगी। तो चलिए शुरू करते हैं। फर्स्ट क्वेश्चन है फ्रेंड्स, हाल ही में ब्रिकवर्क्स रेटिंग ने वित्त वर्ष 2022 में भारत की जीडीपी कितने प्रतिशत रहने का अनुमान लगा है? तो फ्रेंड्स, अभी ब्रिकवर्क्स रेटिंग ने अपने अनुमान को घटाते हुए 8.3% भारत की जीडीपी वित्त वर्ष 2022 में रहने का अनुमान लगाया है। ठीक है फ्रेंड्स, राइट आंसर ए होगा। इंपॉर्टेंट पॉइंट्स में देखते हैं, ब्रिकवर्क्स रेटिंग ने चालू वित्त वर्ष 2021-22 में भारत के सकल घरेलू उत्पाद के विकास के अनुमान को संशोधित कर दिया है, जो कि 8.3% नया अनुमान लगाया है। फ्रेंड्स, इसने पहले सबसे पहले जनवरी 2022 में रेटिंग एजेंसी ने इसका अनुमान 8.5 से 9% रहने का अनुमान लगाया था, है ना, और अभी इसने 8.3% रहने का अनुमान लगाया है। ब्रिकवर्क रेटिंग 7 सेबी पंजीकृत क्रेडिट रेटिंग एजेंसियों में से एक है। ठीक है फ्रेंड्स, अब फ्रेंड्स इस क्वेश्चन का टाइप जीडीपी एस्टिमेशन से रिलेटेड है, तो जल्दी से टॉप 5 current affairs की रिवीजन पढ़ लेते हैं कि अभी किसने कौन सी जीडीपी एस्टिमेट की थी। सबसे पहला कल ही मैंने आपको बताया था, मूडीज ने वित्त वर्ष 2022 में भारत की जीडीपी 9.5% रहने का अनुमान लगाया है। एसबीआई एकोरेप की रिपोर्ट के अनुसार वित्त वर्ष 2022 में भारत की जीडीपी 8.8% रहने का अनुमान है। Ministry of statistics and programme implementation, इसने वित्त वर्ष 2023 में भारत की जीडीपी 3.5% रहने का अनुमान लगाया है। आरबीआई ने वर्ष 2022-23 के लिए भारत की जीडीपी 7.8% का अनुमान लगाया है। वहीं एजेंसी क्रिसिल ने दोस्तों वित्त वर्ष 2023 में भारत की जीडीपी 7.8% रहने का अनुमान लगाया है। तो कुछ जीडीपी एस्टिमेशन फ्रेंड्स आपको ध्यान रखनी है। नेक्स्ट क्वेश्चन है फ्रेंड्स, हाल ही में global banking group Standard Chartered ने भारत में एयरलाइन उद्योगों के लिए एक भुगतान प्लेटफॉर्म को लॉन्च करने के लिए किसके साथ समझौता किया है? भारत के एयरलाइन उद्योगों में भुगतान करने के लिए अभी आईएटीए के साथ समझौता किया है। दोस्तों, जैसे आप पेटीएम का यूज करते हो उसी तरह से ये आईएटीए जो है ये भी एक पेमेंट करने की संस्था है। और अभी स्टैंडर्ड चार्टर्ड ने दोस्तों भारत में एयरलाइन उद्योगों के लिए भुगतान करने के लिए आईएटीए के साथ समझौता किया है। इंपॉर्टेंट पॉइंट्स में अच्छी तरह जानते हैं।
Global banking group Standard Chartered ने भारत में एयरलाइन उद्योगों के लिए एक भुगतान प्लेटफॉर्म लॉन्च करने के लिए इंटरनेशनल एयर ट्रांसपोर्ट एसोसिएशन, जिसको आईएटीए कहते हैं, इसके साथ साझेदारी की है। फ्रेंड्स, आईएटीए पे एक भुगतान विकल्प है जो भाग लेने वाली एयरलाइनों को यूपीआई स्कैन और पे और यूपीआई कलेक्ट जैसे तत्काल भुगतान विकल्प प्रदान करने में सक्षम बनाता है। स्टैंडर्ड चार्टर्ड अन्य बाजारों में भी आईएटीए पे के रोल आउट का समर्थन करेगा। ठीक है फ्रेंड्स, अब फ्रेंड्स स्टैंडर्ड चार्टर्ड ने किया है तो वर्तमान में इसके सीईओ बिल विंटर्स हैं। स्टैंडर्ड चार्टर्ड की स्थापना उन्नीस सौ उनहत्तर में की गई थी और इसका मुख्यालय लंदन में है। ठीक है फ्रेंड्स, फ्रेंड्स ये साझेदारी इंटरनेशनल एयर ट्रांसपोर्ट एसोसिएशन द्वारा की गई है, तो इसका मुख्यालय कनाडा के मॉन्ट्रियल में है। इंटरनेशनल एयर ट्रांसपोर्ट एसोसिएशन के वर्तमान में डीजी बिली वॉल्श है। ठीक है फ्रेंड्स, इसकी स्थापना 1945 में की गई थी, तो कुछ इतना आपको याद रखना है। फ्रेंड्स, इस क्वेश्चन का टाइप कॉम्प्रोमाइजेस से रिलेटेड है, तो जल्दी से टॉप फाइव current अफेयर की रिवीजन कर लेते हैं कि अभी किसने किसके साथ समझौता किया। सबसे पहला, केरल स्टार्टअप मिशन ने गूगल के साथ समझौता किया है। ट्रांस यूनियन ने एमएसएमई उपभोक्ता शिक्षा कार्यक्रम के लिए फिक्की के साथ टाई अप किया है। भारत ने निर्यात शुल्क कम करने के लिए यूएई के साथ समझौता किया है। फ्रेंड्स, टिप्स फीचर को बढ़ावा देने के लिए ट्विटर ने पेटीएम के साथ समझौता किया है और पैसा बाजार ने Paisa on demand credit card launch करने के लिए आरबीएल बैंक के साथ समझौता किया है। तो कुछ कॉम्प्रोमाइजेस भी आपको ध्यान रखने हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है फ्रेंड्स, हाल ही में किस राज्य के पहले आदिवासी मुख्यमंत्री हेमानंद बिस्वाल का निधन हुआ है? तो फ्रेंड्स, अभी उड़ीसा के पहले आदिवासी मुख्यमंत्री हेमानंद बिस्वाल का निधन हो गया। राइट आंसर ए होगा। इंपॉर्टेंट पॉइंट्स में देखते हैं, उड़ीसा के पहले आदिवासी मुख्यमंत्री और साथ ही राज्य के आखिरी कांग्रेस मुख्यमंत्री हेमानंद बिस्वाल का निधन हो गया है। वह बयासी वर्ष के थे। झारसुगुडा जिले के भुइया आदिवासी बिस्वाल ने उन्नीस सौ नवासी से नब्बे और 1999 से 2000 तक दो बार मुख्यमंत्री के रूप में कार्य किया है। ठीक है फ्रेंड्स, फ्रेंड्स अभी मेकापति गौतम रेड्डी का निधन हुआ था, ये आंध्र प्रदेश के वर्तमान के उद्योग मंत्री थे। शकुंतला चौधरी का निधन हुआ था, ये स्वतंत्रता सेनानी और गांधीवादी थी। सुरजीत सेनगुप्ता का निधन हुआ था, ये एक फेमस फुटबॉल खिलाड़ी थे। रवीश कुमार का निधन हुआ था, ये फेमस पत्रकार थे। और चन्नवीरा कानवे का निधन हुआ था, ये एक फेमस लेखक व कवि थे। तो ये भी आपको ध्यान रखना है। ठीक है फ्रेंड्स, नेक्स्ट क्वेश्चन है फ्रेंड्स, हाल ही में मीराबाई चानू ने सिंगापुर वेटलिफ्टिंग इंटरनेशनल में कौन सा पदक जीता है? तो फ्रेंड्स अभी देश की बेटी मीराबाई चानू ने स्वर्ण पदक जीता है सिंगापुर वेटलिफ्टिंग इंटरनेशनल में। ठीक है फ्रेंड्स, राइट आंसर ए होगा। फ्रेंड्स ये है मीराबाई चानू और इन्होंने ही ये स्वर्ण पदक जीता है। इंपॉर्टेंट पॉइंट्स में देखते हैं, भारतीय भारोत्तोलक और 2020 टोक्यो ओलंपिक की रजत पदक विजेता मीराबाई चानू ने 25 फरवरी 2022 को सिंगापुर भारोत्तोलन अंतर्राष्ट्रीय 2022 में 55 किलोग्राम भार वर्ग में स्वर्ण पदक जीता है। चानू ने पेडियम के शीर्ष पर खड़े होने के लिए एक सौ इक्यानवे ग्राम का कुल वजन उठाया था। ठीक है फ्रेंड्स, फ्रेंड्स इस क्वेश्चन का टाइप टूर्नामेंट विनिंग से रिलेटेड है, तो जल्दी से टॉप फाइव करंट अफेयर की रिवीजन कर लेते हैं कि अभी किसने कौन सा टूर्नामेंट जीता। रियो ओपन टेनिस खिताब ये कार्लोस अल्कराज ने जीता था। Senior national volleyball championship Haryana की मेल टीम और केरल की फीमेल टीम ने जीता था। फीफा विश्व कप चैंपियनशिप 2021 इंग्लैंड के चेल्सी क्लब ने जीता था। अफ्रीका कप ऑफ नेशन ये सेनेगल देश ने जीता था। और अंडर 19 क्रिकेट वर्ल्ड कप 2022 ये भारत देश ने जीता था। ठीक है फ्रेंड्स, इतना आपको ध्यान रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है फ्रेंड्स, हाल ही में किसे राष्ट्रीय ई गवर्नेंस डिवीजन के प्रमुख के रूप में नियुक्त किया गया है? तो फ्रेंड्स अभी अभिषेक सिंह को राष्ट्रीय ई गवर्नेंस डिवीजन के प्रमुख के रूप में नियुक्त किया गया है। राइट आंसर बी है अभिषेक सिंह। इंपॉर्टेंट पॉइंट्स में जानते हैं, उन्नीस सौ पचानवे बैच के आईएएस अधिकारी और डिजिटल इंडिया कॉर्पोरेशन के सीईओ अभिषेक सिंह को नई राष्ट्रीय ई गवर्नेंस डिवीजन के प्रमुख के रूप में नियुक्त किया गया है। ठीक है फ्रेंड्स, फ्रेंड्स इस क्वेश्चन का टाइप न्यू प्लेसमेंट से रिलेटेड है, तो जल्दी से टॉप फाइव current अफेयर की रिवीजन पढ़ लेते हैं कि अभी किसे क्या नियुक्त किया गया था। सबसे पहला, आईडीबीआई बैंक के नए एमडी व सीईओ राकेश शर्मा बने हैं। अंतर्राष्ट्रीय रबड़ अध्ययन समूह के नए अध्यक्ष भारत के के एन राघवन बने हैं। होंडा कार्स इंडिया के नए अध्यक्ष और सीईओ ताकुआ सुमुरा बने हैं। ठीक है फ्रेंड्स, उसके बाद भारत के पहले राष्ट्रीय समुद्री सुरक्षा समन्वयक जी अशोक कुमार को बनाया गया है। इंपॉर्टेंट है, इंपॉर्टेंट मार्क करके रखना। ठीक है फ्रेंड्स, उसके बाद table tennis federation of India के संचालन के लिए प्रशासकों की समिति बनाई गई थी, इसका अध्यक्ष गीता मित्तल को बनाया गया था। ठीक है फ्रेंड्स, इतना आपको ध्यान रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है फ्रेंड्स, हाल ही में भारत और किस देश के बीच तीसरा संयुक्त अभ्यास पूर्व धर्म गार्जियन 2022 शुरू हुआ है? तो फ्रेंड्स अभी भारत और जापान के बीच तीसरा पूर्व धर्म गार्जियन 2022 संयुक्त अभ्यास शुरू हुआ है। ठीक है फ्रेंड्स, राइट आंसर बी है जापान। इंपॉर्टेंट पॉइंट्स में देखते हैं, भारत और जापान के बीच संयुक्त सैन्य अभ्यास पूर्व धर्म गार्जियन का तीसरा संस्करण 27 फरवरी से 10 मार्च तक बेलागावी, बेलगाम, कर्नाटक में आयोजित किया जाएगा। ठीक है फ्रेंड्स, और फ्रेंड्स भारतीय सेना की 15वीं battalion, Maratha light infantry regiment और जापानी ग्राउंड सेल्फ डिफेंस फोर्सेज की 30वीं इन्फेंट्री रेजिमेंट 12 दिन तक चलने वाले इस संयुक्त अभ्यास में भाग लेने वाली है। फ्रेंड्स इस क्वेश्चन का टाइप मिलिट्री एक्सरसाइज से रिलेटेड है, तो जल्दी से टॉप फाइव current affairs जान लेते हैं कि अभी किस किस ने मिलिट्री एक्सरसाइज की थी। सबसे पहला दोस्तों कल बताया था मैंने आपको, मिलन 2022 अभ्यास शुरू हुआ है। ये एक नौसेना का अभ्यास है और ये एक बहुपक्षीय अभ्यास है। भारत और सैंतालीस देशों के साथ दोस्तों ये अभ्यास शुरू हुआ है। ठीक है फ्रेंड्स, पूर्वी ब्रिज सिक्स वायु अभ्यास ये Indian एयरफोर्स और ओमान की रॉयल एयरफोर्स के बीच में शुरू हुआ था। कोप साउथ 2022 ये यूएसए और बांग्लादेश के बीच में हुआ था। और फ्रेंड्स पश्चिमी लहर एक्सपीएल 2022 ये संयुक्त सेना अभ्यास है, इसमें भारत की तीनों सेना और Indian कोस्ट गार्ड ने भाग लिया था। नौसैनिक अभ्यास चिरू टू क्यू ट्वेंटी टू ये रूस, चीन और ईरान की सेनाओं ने अभी किया था। ठीक है फ्रेंड्स, इतना आपको ध्यान रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है फ्रेंड्स, हाल ही में किसने union MSME RuPay credit card launch किया है? तो फ्रेंड्स अभी यूनियन बैंक ऑफ इंडिया ने union MSME RuPay credit card launch किया है। राइट आंसर बी होगा union bank of India. Important points में देखते हैं, यूनियन बैंक ऑफ इंडिया ने national payment corporation of India के सहयोग से union MSME RuPay credit card launch किया है। ठीक है फ्रेंड्स, फ्रेंड्स, यह उद्योग में अपनी तरह की पहली पहल है जो सूक्ष्म, लघु और मध्यम उद्यमों एमएसएमई को उनके व्यवसाय से संबंधित परिचालन खर्चों को पूरा करने के लिए वित्त की सरलीकृत और डिजिटल डिलीवरी प्रदान करता है। ठीक है फ्रेंड्स, अब यूनियन बैंक ऑफ इंडिया ने किया है तो इसका मुख्यालय मुंबई में है। यूनियन बैंक ऑफ इंडिया के सीईओ राजकिरण राय जी हैं। ठीक है friends, union bank of India की स्थापना दोस्तों 11 नवंबर 1919 में की गई थी। ठीक है फ्रेंड्स, इतना आपको ध्यान रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है फ्रेंड्स, हाल ही में अंतर्राष्ट्रीय बौद्धिक संपदा सूचकांक 2022 जारी की गई है और इसमें कौन सा देश शीर्ष पर रहा है? तो फ्रेंड्स, अभी अंतर्राष्ट्रीय बौद्धिक संपदा सूचकांक 2022 जारी कर दी गई है और इसमें अमेरिका दोस्तों शीर्ष पर रहा है, पहले नंबर पे अमेरिका है और फ्रेंड्स इसमें भारत है, भारत तिरालीसवें नंबर पर रहा है। ठीक है फ्रेंड्स, इतना आपको ध्यान रखना है। इंपॉर्टेंट पॉइंट्स में जानते हैं, भारत ने अपने समग्र आईपी स्कोर में 34.4% से 38.6% तक का सुधार किया है और देश अंतर्राष्ट्रीय बौद्धिक संपदा सूचकांक 2022 में 55 देशों में से तिरालीसवें स्थान पर रहा है। ठीक है फ्रेंड्स, फ्रेंड्स यह index USA chamber of commerce के ग्लोबल इनोवेशन पॉलिसी सेंटर द्वारा जारी किया जाता है। जुलाई 2021 में वाणिज्य पर संसदीय स्थायी समिति ने भारत में बौद्धिक संपदा अधिकार व्यवस्था की समीक्षा जारी की थी। ठीक है फ्रेंड्स, फ्रेंड्स इस क्वेश्चन का टाइप इंडेक्स से रिलेटेड है तो जल्दी से टॉप फाइव current अफेयर की रिवीजन कर लेते हैं कि किस इंडेक्स में भारत का क्या स्थान रहा था। सबसे पहला सेल्सफोर्स ग्लोबल इंडेक्स 2022 जारी की गई थी, इसमें भारत का पहला स्थान था। ठीक है फ्रेंड्स, उसके बाद फ्रेंड्स भारत प्रेस स्वतंत्रता इंडेक्स 2021 जारी की गई थी, इसमें जम्मू कश्मीर राज्य टॉप पर था। ग्लोबल ड्रग पॉलिसी इंडेक्स 2021 जारी की गई है और इसमें भारत अट्ठारहवें नंबर पर है। जलवायु परिवर्तन प्रदर्शन सूचकांक 2022 में भारत दसवें नंबर पर है और 2021 ट्रेस वैश्विक रिश्वत जोखिम रैंकिंग में भारत बयासीवें नंबर पर है। ठीक है फ्रेंड्स, ये कुछ इंडेक्स आपको ध्यान रखनी है। नेक्स्ट क्वेश्चन है फ्रेंड्स, हाल ही में किसने भारतीय मंदिर वास्तुकला देवायतनम पर एक सम्मेलन का उद्घाटन किया है? तो फ्रेंड्स अभी भारत के केंद्रीय संस्कृत और पर्यटन मंत्री जी किशन रेड्डी ने कर्नाटक के हम्पी क्षेत्र में भारतीय मंदिर की वास्तुकला पर एक देवायतनम नामक एक सम्मेलन का अभी उद्घाटन किया है। ठीक है फ्रेंड्स, राइट आंसर ए है जी किशन रेड्डी। इंपॉर्टेंट पॉइंट्स में जानते हैं, संस्कृति मंत्रालय भारत सरकार का भारतीय पुरातत्व सर्वेक्षण जिसको एएसआई कहते हैं, 25 से 26 फरवरी 2022 को कर्नाटक के हम्पी में दो दिवसीय अंतर्राष्ट्रीय सम्मेलन देवायतनम भारतीय मंदिर वास्तुकला का एक ओडिसी पर आयोजन कर रहा है। ठीक है फ्रेंड्स, फ्रेंड्स केंद्रीय संस्कृति और पर्यटन और डोनर मंत्री जी किशन रेड्डी ने इस सम्मेलन का उद्घाटन किया था। ठीक है फ्रेंड्स, सम्मेलन का उद्देश्य मंदिर के दार्शनिक, धार्मिक, सामाजिक, आर्थिक, तकनीकी, वैज्ञानिक, कला और स्थापत्य पहलुओं पर विचार विमर्श करना है। ठीक है फ्रेंड्स, नेक्स्ट क्वेश्चन है फ्रेंड्स, हाल ही में कहाँ एमएसएमई प्रौद्योगिकी केंद्र स्थापित किया जाएगा? तो फ्रेंड्स अभी एमएसएमई मिनिस्टर नारायण राणे ने महाराष्ट्र के सिंधुदुर्ग में दोस्तों एमएसएमई प्रौद्योगिकी केंद्र का उद्घाटन किया है। ठीक है फ्रेंड्स, राइट आंसर बी है। इंपॉर्टेंट पॉइंट्स में देखते हैं, केंद्रीय सूक्ष्म लघु और मध्यम उद्यम मंत्री एमएसएमई नारायण राणे ने महाराष्ट्र के सिंधुदुर्ग में 200 करोड़ रुपए के परिव्यय के साथ एमएसएमई प्रौद्योगिकी केंद्र की स्थापना की घोषणा की है। ठीक है फ्रेंड्स, एमएसएमई प्रौद्योगिकी केंद्र उद्योग विशेष रूप से एमएसएमई को उनकी प्रतिस्पर्धात्मक बढ़ाने और क्षेत्र के नियोजित और बेरोजगार युवाओं को उनकी रोजगार क्षमता बढ़ाने के लिए कौशल सेवाएं प्रदान करने के लिए सर्वोत्तम प्रौद्योगिकी ऊष्मायन के साथ साथ सलाहकार सहायता प्रदान करने वाला है। ठीक है फ्रेंड्स, तो ये थे फ्रेंड्स आज के 27 फरवरी 2022 के करंट अफेयर। फ्रेंड्स आज इतने ही क्वेश्चन करते हैं, बाकी के नेक्स्ट क्वेश्चन हम 28 फरवरी 2022 की वीडियो में करने वाले हैं। ठीक है फ्रेंड्स, फ्रेंड्स वीडियो पसंद आई हो तो उसको लाइक शेयर और कमेंट करके बताना कि आपको वीडियो कैसी लगी। और फ्रेंड्स अभी तक आपने चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो इसको सब्सक्राइब कर लेना, क्योंकि आप जानते हैं कि इस चैनल पर डेली current affairs की वीडियो अपलोड होती है और सारे current affairs एकदम इंपॉर्टेंट होते हैं। ठीक है फ्रेंड्स, तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद दोस्तों।